नमस्कार आप सभी को जहिन मेरी आजवी का मेरी पहचान आज मैं फिर से एक बार आप सभी का स्वागत करना चाहूंगा इस दोना पत्तल उद्यों केंद्र में भाई लोग आये हैं लगभग 230 किलोमेटर की दूरी से 36 गड़ में एक सक्ती जीला होता है जो नौनलमित जीला ह वहां से हमारे साथ कौसल जी वा किसोन जी जो दोनों भाई हैं सगे भाई हैं यह बड़े भाई हैं और छोटे भाई हैं दोनों मिलकरके एक आईसी परियोजना जो दोना पत्तलों जो केंद्र के लिए काफी दिनों से इतक प्रयाज के साथ उन्होंने रकम जुटाया और आज उन्होंने 100% अपना देते हुए आज हमारे बीच में उपस्तित है जी कौसल जी इस योजना पर योजना से आप क्या सीख रहे हैं और आगे आपके मन में सोच क्या है बताइए जी सर हम लोग का इसी माध्यम से आपका परिचाय हुआ और आज नमस्कार जी सर जी और बह बहुत आगे जाएंगे ऐसे लग रहे हैं मेरे का बहुत अच्छा होगा और हम लोग बहुत बेरोजगार थे आज रोजगार मिल रहा है पर लीके सिक्षे कॉलेज किया हुआ है अब मैं आई टी फीटर में हूँ और अप्रेंटिस कर चुका हैं और कॉलेज अब ये फाइ सिक्षित हैं ग्रेजुएट हैं आज की समय पे और एक समय पे ये लोग क्या काम किया करते थे खिलाओने बेशते थे और चुन्नी या जो बजारों पे मेलों पे लेकिन एक अचानक से दिमाख में आया जब इन्होंने हमारे बारे में सुना और देखा तो आज वो भोईश को देखने वालों को मैं कहूंगा इस वीडियो के माध्यम से सीखिए कि ऐसे यूवर साथी जो अपने जीवन में कुछ अलग करना चाहते हैं जो चाहते हैं कि कुछ अलग करें ऐसे आप भी अलग कीजिए अपना खुद का उद्योग कर निर्मार कीजिए नौकरी मिलना ए एक बार धेसर शुपकामनाय देता हूं और आने वाले सप्ताह में इनका दोना पत्तल द्योग केंद्र के स्थापना हम अपने हाथों से करेंगे सब मिल करके कौशल जी को और छोटे भाई को तहदिल से सुक्रियदा शुपकामनाय पुरे परिवार को दोना पत्तल लिए और आप भी अपना भोई से कुछ चमकाई हूं जय हिन जय भारत मेरी आजिवी का मेरी पहचान